दोस्तो वैसे तो computer technology इंसानी जहन से भी ज़्यादा तेज मानी जाती है लेकिन फिर भी हर कोई ये तस्लीम करता है कि इसमें गलतियों की गुंजाइश मजूद है computer और जदीद technology को ज़्यादा से ज़्यादा काबल भरोसा और इंसान की तरह कम गलतियों के एहल बनाने के लिए बुज़िशता कई सालों से artificial intelligence AI यानी मसनूई computerized दहानत का भी इस्तमाल किया जा रहा है ताहम अब computer के लिए चिप त्यार करने वाली दुनिया की मरूफ अमरीकी company Intel ने एक ऐसी चिप मतारिफ करा दी है जिससे मतलिक company का दावा है कि वो इंसानी जहन की तरह काम करती है यानि ये चिप computer technology की तरह इंसानी जहन से तेज़ तो होगी मगर साथ ही ये इंसानी जहन की तरह चीजों को समझने के एहल भी होगी Intel ने इस चिप को Louie He का नाम दिया है क्योंकि इसे company के अमरीका में वाकिया लूई ही Research Center में त्यार किया गया है Technology की जबान में इस चिप को Neuromorphic Computer Technology का नाम दिया गया है जिसे Neuron चिप भी कहा जा रहा है Company का दावा है कि इस चिप को सिस्टम में नस्ब किया जाने के बाद Computer या Mobile सिस्टम इंसानी दमाग की तरह चीजों को समझने और मसाइल को हर करने का काम शुरू कर देगे इस चिप को मस्नुई जहानत की Technology में इंकलाबी कदम करार दिया जा रहा है Intel ने इस चिप पर 2012 में काम शुरू किया था Company का दावा है कि इस चिप में 1,30,000 Neuron और 1,30,000 साइनेप की ताकत है वाज़ रहे कि नियरोन इंसानी दमाग के असाबफ लियाद के निजान को कहा जाता है ख्याल किया जाता है कि इंसानी दमाग में 80,26 आई नियरोन पाई जाते है टिकनोलिजी के इस जदीद दोड में Intel की ये Neuron चिप एक इंकलाबी कदम थाबित होगी दोस्तो आज के लिए बस इतना ही माय चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करें